काफी रिस्टिक्शन्स है मास्क पहना जरूरी है सामाजिक दूरी बनाई जा रही है मंदिर जाकू जो यहां का बहुत फेमस है वो बंद पढ़ा है वहां के दर्शन नहीं हो सकते पर वैसे भूमा जा सकता है हमें इसमें को इतना मलब इतना सारे सेफ्टी प्रोटोकॉल्स लिए जा रहे है तूरिजम होता है इस टाइंपे हर साल पर वोह नॉर्मल चल रहा है क्यों एतना वह ज्यादा रश नहीं है नॉर्मल है याइस प्लीज मैंटेन सोशेल डिस्टेंशिंग कहीं भी आप जाएं सोशल डिस्टेंशन गाहां पर बहूत अच्छा वैदर है हां में आना एक अलग एक्स्पीरेंस होता है तो इस वंडर्फुल घर पर मैंने वही ऑनलाइन क्लासेज एंड अल मतलब जितना भी ऑनलाइन सारा च्टूशन्स वगए है तो अब विकेशन्स पढ़िये और थोड़ा सा चंडीगड में भी लॉक्डाउन के लिए थोड़ी सी ग जो ओपन हुई है इसका एक प्रमुक कारण रहा है कि हमने डिसिप्लिन शो किया है इसकी वज़ा से कोविड कैसे डाउन हुए और रिलाक्सेशन्स में वेवाफ मिला है पूरे भारत वर्ष में स्टेट्स अलग-अलग तरीके से अपने अपनी रिलाक्सेशन्स कर रहे हैं हिमाचल में लास्ट टू लास्ट वीक हुआ और अभी कुछ रिलाक्सेशन्स फिर दी गई जिसमें हमें पहले से भी फोन आ रहे थे और एंटिस्पेटेट था कि अब टूरिस्ट बहुत आएंगे ऑल्मोस्ट शत्यस घंटों में शिमला शिमला की अगर बात करें शिमला वीकल्स क्रॉस की शोगी के अंदर आई तूरिस इंफ्लक्स बहुत बड़ा है आज हम सुबह से हमारी टीम टीम्स की बात करें सेक्यूरिटी टीम्स की बात करें या पेट्रोलिंग पार्टी आप देख सकते हैं मॉल रोड पे इन और शिमला जो टूरिस्ट को गाइड कर मेरा आगरे रहेगा के टूरिस्ट आएं आपका बहुत स्वागत है हमारे शिमला में हमारे हिमाचल में बट कोविड अभी भी हमारे बीच में है भूलिएगा मत लापरवाई मत कीजिए जो भी प्रोटोकॉल है खासकर मास्क वेर करना सोशल डिस्टेंसिंग सैनिडाइज करेगा I must tell them कि हम हमारे लिए हमारे सिटिजन सारे बढ़ाबर है अगर हम लोकल्स का चलान करते हैं तो उनका भी जरूर करेंगे पांसोरबे का चलान है मास्क का और अगर हमें लगा के सक्ती करनी है तो आठ दिन की सजागा प्रावदान है पुलिस एक में हम वो भी करेंग